नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। इस वीडियो नोट में हम जॉन लॉक के परिचय की बात करेंगे। इससे पहले हमने हॉब्स के बारे में बातचीत की थी, उसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपके साथ में साझा किए थे। सभी वीडियोस को एक playlist में ऐड करके मैं लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो नोट, जिसमें हम बात करने वाले हैं जॉन लॉक के परिचय के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। देखो, जॉन लॉक के परिचय की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामने दो फैक्ट हैं। एक, इनकी जन्म हुआ 1632 में और इनकी मृत्यु होती है 1704 में। ठीक है, 1632 में जन्म हुआ जब इन तो इनके पिता जिस पेशे पर कार्यरत थे वो था वकील। क्या था? वकील के पेशे पर कार्यरत थे। जैसे ही जॉन लॉक बड़े हुए, जॉन लॉक जब होश संभाला, जॉन लॉक क्या था? होश में संभाला। जैसे बच्चा जब कुछ जानने लग जाता है, पहचानने लग जाता है, होश संभाला, तो जॉन लॉक कहते हैं कि जब मैं कुछ समझने लगा, बड़ा हुआ थोड़ा सा, तो मैंने खुद को एक तूफान में पाया। तूफान में पाया। तूफान का मतलब ये है कि जब जॉन लॉक छोटे थे या जॉन लॉक जब आ, पैदा हुए थे, उसी समय के 10 से 12 साल के अंतर्गत, यानी जॉन लॉक जब 12 साल की उम्र में थे, तो इंग्लैंड में एक गृह युद्ध की स्थिति बनी हुई थी। गृह युद्ध की स्थिति बनी हुई थी। तो इसलिए कहते हैं, जॉन लॉक कहते हैं कि जब मैं खुद को समझदार पाया तो मैंने खुद को कहाँ फंसा पाया? तूफान में फंसा पाया। ठीक है, अब इनके पिताजी जो थे वो भी भाई वहाँ की जो पार्लियामेंट थी उसकी तरफ से लड़ने वाली सेना में भर्ती हो गए और स्वयंसेवकों की एक कंपनी थी उसके उन्हें कैप्टन भी बना दिया गया। इसी तरह लोग कहते हैं कि जब लोग, जॉन लॉक कहते हैं कि जब मैं समझदार हुआ तो मैंने खुद को तूफान में पाया। इसी कारण जॉन लॉक की प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई। ठीक है, इसके बाद में ये शिक्षा के लिए वेस्टमिंस्टर पब्लिक स्कूल में भेजे गए। इसके बाद में इन्होंने कॉलेज में प्रवेश लिया। छब्बीस छब्बीस वर्ष की उम्र तक आते आते इनके पास में कौन सी डिग्री आ गई? एमए की डिग्री आ गई। ठीक है, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से एमए की थी इन्होंने। इसके बाद में ये यूनानी भाषा, काव्यशास्त्र और दर्शन का अध्यापक नियुक्त हो गए। लेकिन इस क्षेत्र में, इस कार्य में जॉन लॉक का मन नहीं लगा। ठीक है, मन नहीं लगा कि भाई बिशप के रूप में चर्च में प्रवेश पाने का इन्होंने प्रयास किया था, लेकिन चर्च के कुछ कठोर नियम थे, उसके कारण ये प्रवेश नहीं कर पाए।
ओके, इसके बाद में टाइम आता है 1660 का। 1660 के अंदर ऑक्सफोर्ड में एक फेमस डॉक्टर थे डेविड थॉमस। क्या नाम था? ये याद करने की चीज़ नहीं है, समझने की चीज़ है। डेविड थॉमस। डेविड थॉमस के साथ में इन्होंने चिकित्सा शास्त्र का अध्ययन प्रारंभ किया और शीघ्र ही शीघ्र ही लॉक एक कुशल डॉक्टर भी बनकर सामने आ गए। ठीक है, तो इस प्रकार से इनका ये कुछ संघर्ष भरा जीवन था जिसके अंदर तमाम तरह के मोड़ आते जा रहे थे, ये चलते जा रहे थे, शिक्षा ग्रहण की। ठीक है, तो इस प्रकार से लॉक ने अपनी शिक्षा ग्रहण की है, है ना। अब राजनीतिक दर्शन के इतिहास में जो जॉन लॉक का नाम बहुत सम्मान के साथ में लिया जाता है, ये पहली बात तो ये है। हमने हॉब्स के बारे में पढ़ा जो शास्त्रीय ज्ञान में काफ़ी श्रेष्ठ थे, लेकिन राजनीतिक दृष्टि से देखें तो लॉक है, ये क्या है? लॉक। लॉक का महत्व बहुत ही अधिक है। किसकी दृष्टि से देखते हैं हम? जब राजनीतिक दृष्टि से देखते हैं तो लॉक का महत्व ज़्यादा है। इससे पहले जब हमने हॉब्स के बारे में चर्चा की थी तो शास्त्रीय ज्ञान में काफ़ी श्रेष्ठ थे हॉब्स, है ना। इसी तरह फिर ये जब कुशल डॉक्टर बनकर सामने आ गए, उसी उसी दौरान समय था 1666 का। 1666 का एक ऐसी घटना घटित होती है जिससे लॉक का जो भविष्य था उसमें एक नया ही कहते हैं स्थान आ गया, मोड़ आ गया। ठीक है, उस समय एक प्रसिद्ध राजनीतिक दल का एक संस्थापक था लॉर्ड एशली, जो अपने इलाज के लिए इस डॉक्टर के पास आता है। किस डॉक्टर के पास में? जो डेविड थॉमस थे, जिसके पास में लॉक ने अपनी डॉक्टरी सीखी थी, उसके पास आते हैं। अब जॉन लॉक से वो प्रभावित होते हैं। ठीक है, लॉक को लंदन आकर उनका निजी डॉक्टर बनने को वो कहते हैं। जो एशली थे वो कहते हैं कि भाई चलो तुम मेरे पर्सनल डॉक्टर बन जाओ। जॉन लॉक ने सोलह सौ सड़सठ में ही, मतलब नेक्स्ट ईयर में ही, एशली का निजी डॉक्टर और सेक्रेटरी का पद संभाल लिया, काम करते रहे। यहाँ काम करते करते इन्हें पंद्रह वर्ष निकल गए। कितने वर्ष निकल गए? पंद्रह वर्ष निकल गए। ठीक है, इस तरीके से उन्होंने अपना काम करता रहा। जब एशली के ऊपर भी काफ़ी बुरे दिनों का सामना हुआ या एशली का भी पद जब चला गया 1673 में, जब एशली को भी हटा दिया गया तो लॉक को भी अपने पद से हाथ धोना पड़ा था, उनको भी हटना पड़ा था। ठीक है, अब जिन दिनों वो हटे पद से तो लॉक का स्वास्थ्य कुछ ज़्यादा सही नहीं था। इसी दौरान सोलह सौ पिचहत्तर में फ्रांस चले गए, चार पाँच साल वहीं रहे। सोलह सौ उन्यासी में राजा ने एशली को उसके पुराने पद पर फिर से बिठा दिया। लॉक भी वापस आ गया और उसके साथ में काम करने लग गया, उसके साथ में काम करने लग गया। ठीक है, अब सोलह सौ इक्यासी में राजा फिर से एशली से रूठ गया। ठीक, फिर उसका यही षड्यंत्र था, तो फिर इसे इंग्लैंड छोड़कर हॉलैंड भागना पड़ा, हॉलैंड भागना पड़ा। ठीक है, एशली के जाने के बाद लॉक भी इंग्लैंड में डरा डरा सा रहने लग गया। भाई राजा ही चला गया उसका, जो उसको लेके गया था वही वहाँ से भाग गया हॉलैंड, तो फिर लॉक तो डरना ही था। लॉक भी डरा डरा सा रहने लग गया और वो भी भागकर हॉलैंड आ गया। सोलह सौ उन्यासी तक वो वहीं रहा। ठीक है, इसी तरह भागदौड़ भागदौड़ की ज़िंदगी उसकी चलती रही। इंग्लैंड बुलाए जाने पर वो वापस भी लौटा और फिर उसको अनेक सेवाओं में पुरस्कार भी दिए गए, जिन्होंने लॉक लॉक ने जिन्हें स्वीकार भी कर लिया। और फिर 1704 में बहत्तर वर्ष की आयु में अपने शरीर को कमज़ोर समझते हुए बुढ़ा तो हो ही गया और उनका निधन हो जाता है। ठीक है, अब हमने ये बात की लॉक के जीवन में क्या-क्या उतार चढ़ाव आए। तो लॉक का जो समय था वो राजनीतिक दृष्टि से काफ़ी उथल-पुथल वाला था, ये हमें समझ में आया। ठीक है, कभी एशली को हटाया गया तो एशली को हटाया गया, लोग भी हट गए, एशली भागा, लोग भी भागे, है ना। और उस समय की परिस्थिति और घटनाओं से लोग प्रभावित हुआ, हर विद्वान होता है। सबसे पहले जो घटना थी वो थी गौरवपूर्ण क्रांति, जो सोलह सौ अट्ठासी में घटित हुई थी। ठीक है, तो पहली घटना जिससे लोग काफ़ी प्रभावित थे वो थी सोलह सौ अट्ठासी की गौरवपूर्ण क्रांति, है ना। गौरवपूर्ण क्रांति, इसे रक्तहीन क्रांति भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? रक्तहीन क्रांति भी कहते हैं। दूसरा जो जिससे लोग प्रभावित होता है वो है हुकर था। हुकर के दर्शन से भी लोग प्रभावित हुए। हुकर कहते थे कि सरकार सामाजिक हित की प्रतिनिधि है और इसलिए वह समुदाय के प्रति उत्तरदायी है। सरकार सामाजिक हित की प्रतिनिधि है, इसलिए वह समुदाय के प्रति भी उत्तरदायी है। लॉक ने जो अपनी अवधारणा प्रतिपादित की उसका आधार हुकर का विचार दर्शन ही है। ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा कि लॉक ने जो अपनी अवधारणा प्रतिपादित करेंगे उसका आधार क्या लिया इन्होंने? हुकर का विचार दर्शन। और हुकर क्या कहते थे? सरकार सामाजिक हित की प्रतिनिधि है और इसलिए वह समुदाय के प्रति उत्तरदायी है, है ना। तो और फिर जॉन लॉक थॉमस होब्स के व्यक्तिवादी विचारों से भी प्रभावित थे।
हॉब्स के जो व्यक्तिवादी विचार थे उन्होंने भी लॉक को काफ़ी प्रभावित किया। कहते थे कि कोई भी अंग्रेज बिना व्यक्तिगत हित की भावना के सामाजिक हित को मान्य नहीं करता। समाज को व्यक्तियों के समूह के रूप में स्वीकार करते हैं और सामाजिक हित को व्यक्तिगत हितों का संग्रह मानते हैं, है ना। राज्य की रचना हॉब्स के दर्शन में आपने पढ़ा पिछले दिनों, किस रूप में हुई थी? व्यक्तिगत हित के लिए की गई थी, ठीक है। तो इन चीज़ों का इनके ऊपर प्रभाव पड़ा। ये जो तीन जो घटनाएँ हैं इन्हें आपको ध्यान में रखना है। एक तो जो सोलह सौ अट्ठासी की गौरवपूर्ण क्रांति थी इंग्लैंड की, उसका इनके ऊपर प्रभाव पड़ा। दूसरा, हुकर के दर्शन से ये काफ़ी प्रभावित हुए, इन्होंने अपनी अवधारणा भी हुकर के दर्शन से ही प्रभावित होकर दी। और जॉन लॉक, जॉन लॉक Thomas Hobbes के व्यक्तिवादी विचारों से भी प्रभावित थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों जॉन लॉक की कुछ महत्वपूर्ण रचनाओं के बारे में। जॉन लॉक को रचनाओं के मामले में देखें तो इंग्लैंड, इंग्लैंड के महान लेखकों में इनकी गिनती की जाती है, समझ गए। राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, धर्मशास्त्र, शिक्षा दर्शन और विज्ञान से संबंधित इन्होंने लगभग तीस ग्रंथ लिखे। कितने ग्रंथ लिखे? तीस। लेकिन जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है उनके नाम मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। Essay concerning human understanding, two treatise on government, first letter on tolerance, second letter on tolerance, third letter on tolerance, some, some, some thoughts concerning education, some thought concerning education, और एक ये बुक और है the fundamentals of constitution of Carolina. ये इनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जिन्हें आपको ध्यान में रखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ठीक है, इन्हें आपको ध्यान में रखना है। इन सभी रचनाओं में जो लॉक की महत्वपूर्ण रचना है वो है टू ट्रीटीज ऑन गवर्नमेंट और है आपकी सेकंड लेटर ऑन टॉलरेंस। ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है लॉक की रचना।
तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो टू ट्रिटीज़ ऑन गवर्नमेंट है, जिसे हम हिंदी में कहें तो शासन पर दो निबंध, इस ग्रंथ के बारे में जो प्रोफेसर वाहन है, प्रोफेसर वाहन, वो कहते हैं कि दोनों निबंध एक दुनाली बंदूक की तरह है, जिसमें एक नली फिल्मर की ओर और दूसरी हॉब्स की ओर निशाना साधे हुए है। इस कथन को भी हमें ध्यान में रखना है। ये हो, ये लॉक की महत्वपूर्ण रचना है। इस रचना के बारे में प्रोफेसर वाहन कहते हैं कि शासन पर दो निबंध जो लॉक की रचना है, ये एक दुनाली बंदूक की तरह है, जिसमें एक नली किसकी तरफ है, फिल्मर की तरफ है, और दूसरी नली किसकी तरफ है, हॉब्स की तरफ है। एक नली फिल्मर की तरफ, दूसरी नली हॉब्स की तरफ है। ठीक है, तो ये जो है यहाँ पर हमने आपको बताया कि इस निबंध में लेवियाथन में हॉब्स के द्वारा जो प्रतिपादित निरंकुशतावाद था उसका विरोध इन्होंने किया है। किसने किया है? लॉक ने किया है। तो ये इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इससे ऊपर हमने इसके जीवन परिचय की बात की है। आई होप आपने ये वीडियो नोट पूरा देखा होगा, अच्छे से समझा होगा, बिल्कुल सरल भाषा में आपको बताने की पूरी कोशिश की है। अब लॉक की हम अध्ययन पद्धति की बात करेंगे आगे आने वाले वीडियो नोट में, फिर इसकी भी सामाजिक समझौते की बात करेंगे, मानव स्वभाव की धारणा की बात करेंगे, प्राकृतिक अवस्था को देखेंगे। तो ये जो भी है हम और इनकी जो राज्य की उत्पत्ति थी उनको देखेंगे, महत्वपूर्ण कथन देखेंगे, फिर महत्वपूर्ण इनके प्रश्न देखेंगे। तो आने वाले दो तीन वीडियो नोट में लॉक को हम अच्छे से कवर कर लेंगे। चैनल को शेयर तो कीजिए, वीडियोस को पूरा देखिए और वीडियोस को political science के हर ग्रुप में शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।